होचल की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर संतों से CM योगी आदितनात की ये मुलाकार संतों के साथ बैठ कर CM योगी आदितनात ने आने वाले दिनों के सभी कारिक्रमों के बारे में विस्तार से चर्चा की है आप देख पा रहे हैं यहां पर CM योगी आदितन कि मौजूदगी और आयोध्या के तमाम साधूसंत मौजूद है और यहां पर चर्चा हो रही है कि 22 तारिक जिसका इंतजार पूरी दुनिया को है उन सभी करोडों राम के भक्तों को है जो प्राण प्रतिष्ठा को अगर आयोध्या में मौजूद होकर के नहीं देख सकते त जो टीवे स्क्रीन के जरीए भी देखना चाहते हैं जो लोग अयोध्या पहुच रहे हैं उनके लिए क्या तैयारी की गई है किस तरह से सारी पूजा विधियों को पूरा किया जाएगा इन सभी विश्यों पर मुख्यमंत्री संतों से चर्चा करते हुए आयोध्या में राम जन्म भूमी पत को सजाने का काम भी चल रहा है राम जन्म भूमी पत की किनारे नकाशी दार बनाया गया दिवारों को सजाने का काम चल रहा है राम जन्म भूमी पत की दिवार को फूलों से सजाय जा रहा है लिहाज़ता राम नगरी पहुचे शद्ध जालू सेल्फी भी ले रहे हैं जब बड़ी तादाद में व्याइपी मौजूद होंगे लोग मौजूद होंगे तो सुरक्षा एक बहुत ही महत्वणवेशा है आयोध्या में सुरक्षा व्यवस्था इतनी चाक्ष्वाबंद कर दी गई है कि कोई भी परिंदा तक पर ना मार सके सडकों पर तो जवान तैनात हैं साथी एंडियारेफ की टी में भी आयोध्या पहुँच चुकी है सर्यू नदी में भी निगरानी रखी जाएगी एंडियारेफ के जवान नदी में रहकर आयोध्या नगरी पर नज़ा रखेंगे आप देखें मेरे बाई तरफ सर्यू की कलकल धारा बह रही है और इस जगह पर कई ऐसे घाट हैं जहां पर धालू आते हैं दूसरी तरफ ये तस्विरें आपको दिखाएं कि ये एंडियारेफ के टीम यहाँ पर पहुँच चुकी है तैनाती के लिए और सर्यू की जिम्यदारी इस एंडियारेफ के जिम्में है और ये अपने एक्टिमेंट्स इसको तयार कर रहे हैं क्योंकि पूरे के पूरे सर् चल होगी और सर्यू नदी की कलकल धारा के जरिये ये लोग अपनी निग्रानी पूरे अयोध्या की करेंगे और यहां रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए हैं खबरों का सिलसला ब्रेक के बार भी जारी है